हेलो फ्रेंड्स स्वागते अब सभी का हैं एमरहमान यूट्यूब चेनल पे तो फ्रेंड्स याप ये सुप्रिम कोड के अवकील संजय हैगरी जी की ओर से CAA और NRC को लेकर एक बड़ी खबर एक नई इंफर्मेशन निकल के आ रहा है जी हापुर अभी स्टार से जानने के लिए वीडियो को जरूर से एंड तक देखते रहे तभी आपको अच्छे से सब कुछ समझ में आएगा उससे पहले वीडियो को देखते देखते जरूर से ए कुरुवार को लगातार दूसरे दिन शाहिनवाक के प्रदर्शनकारियों से मुलकात की जहां लोग संक्षदित नागरिकता कानून और NRC के खिलाफ पिछले दो महीने से अधिक समय से दरने पर वेटे हैं वरताकार वकिल संजय हैग्ड और साधना रामचंदरन मीडिया की प्रदर्शनकारियों ने उन्हें मनाने की कोशिश की की हुए अपने वात मीडिया के सामने रखना चाहते हैं लेकिन पत्रकारों को वात में जाने को कहा गया रामचंदरन ने प्रदर्शनकारियों को सम्वानित करते हुए कहा आपने बुलाया हम चले आए उच्चेतम नैले ने समवार को कहा ताकि शाहिनवाग में सरक वंध होना परेशानी पैदा करने वाला है और प्रदर्शनकारियों को किसी दूसरी जगा जाना चाहिए जहां कोई सर्वजनिक स्तान अवरद नहीं हो हाला कि शीश आदलत ने प्रदर्शनकारियों के विरोध के अधिकार का वरकरार रखा शीश आदलत ने हेग्रे से प्रदर्शनकारियों को किसी बेकल्पिक स्तान पर जाने के लिए मनाने में भी सकारत बगमिका निवाने को कहा उस हेगडे ने समधताओं से कहा जब शाहिन भाग बारत में प्रदर्शन का उदाहरन बन गया है तो हमें इसे प्रदर्शन की मिसाल पेश करनी चाहिए जो किसी को प्रेशान नहीं करे आप सभी इस वात को लेकर आशस्त रहे कि हम यहाँ आपके लिए लड़ने आए है यह मत सो आता है और देश चलाता है उनमें से कोई बार कुछ सही हो सकते है तो कुछ गलत हो सकते है आप जो कह रहे है उसे पुरा देश सुन रहा है और प्रदान मंतरी भी प्रदर्शन कारी नागरिक्ता संक्षदन कानून को निरस्त करने की मांग कर रहे है राम चंदरन ने कहा कि वो उस दिन का बैसबरी से इंतिजार कर रही है जब देश का महल बदलेगा